Hello and welcome guys, मैं हूं मंगेश भारद्वाज और आप देख रहे हैं blogging QnA YouTube channel. So guys welcome to an another amazing video of Amazon affiliate marketing series. So अगर आपने सीरीज़ की पिछली वीडियो नहीं देखी है so make sure to watch all the previous videos of the series, क्योंकि अगर आप एक successful Amazon affiliate marketing blog start करना चाहते हैं तो सीरीज़ की पिछली वीडियोस ज़रूर से देखना। और आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप कैसे अमेजोन एफिलिएट वेबसाइट के लिए Keyword Research कर सकते हो। आपको यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियो मिल जाएंगी जिनमें आपको बताया गया कि कैसे Keyword Research करनी है, बट वहाँ पर कुछ चीज़ें मिसिंग मुझे लगी, वो चीज़ें आज इस वीडियो में आपको कवर करने वाला हूँ कि Keyword Research करने से पहले आपको क्या-क्या चीज़ें देखनी है कीवर्ड फाइंड करने के लिए और कैसे आप पता कर पाएंगे कि जिस कीवर्ड पर आप काम करने वाले हैं वो लो कंपटीशन वाला है या नहीं। सो मेक श्योर वीडियो शुरू से लास्ट तक का जरूर देखिएगा, वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा फ्यूचर की वीडियोस देखने के लिए, और नोटिफिकेशन बेल को भी दबा लेना। और डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा मेरा इंस्टाग्राम हैंडल, इंस्टाग्राम पे जरूर फॉलो कर लेना। कोई भी क्वेरी, कोई भी डाउट, कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे वहां पर पूछ सकते हैं, और जो भी लेटेस्ट अपडेट आती है वो सबसे पहले मैं वहीं पर बताता हूं। So make sure to follow me on Instagram. So guys without wasting time let's get started with today's video. So guys जैसा कि मैंने आपको बताया था Keyword Research तो बताऊंगा, लेकिन उससे पहले Keyword Research करने से पहले जो सभी वीडियोस में मिस है वो चीज़ मैं आपको बता दूं कि अमेजोन एफिलिएट वेबसाइट के Keyword Research करने से पहले आपको ये तीन चीज़ें हमेशा ध्यान में रखनी है। सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट, मैं कह सकता हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, we need targeted audience for our Amazon affiliate blog, not huge traffic like AdSense. हमें पता है हमें Amazon affiliate blog बनाना है, उसमें हमारी अर्निंग तभी होगी जब कोई बंदा हमारे ब्लॉग पर आएगा, वहाँ पर वो प्रोडक्ट को देखेगा और वहाँ से वो प्रोडक्ट परचेज करेगा। तो हमें पता है हमें अपनी वेबसाइट पर ऐसे बंदे लेके आने हैं, ऐसे लोग लेके आने हैं जो कि इंटरेस्टेड हैं उस प्रोडक्ट को परचेज करने के लिए, जिस भी प्रोडक्ट का आप पे काम कर रहे हो या जिस भी प्रोडक्ट का आपने रिव्यू डाला है। हमें यहाँ पर एडसेंस से पैसा नहीं कमाना, क्योंकि आप लोगों को पता है एडसेंस से पैसा कमाने के लिए हमें सिर्फ ट्रैफिक चाहिए, क्या कहीं से भी आए, कैसा भी ट्रैफिक आए, हमें सिर्फ ट्रैफिक चाहिए। ट्रैफिक आएगा, ऐड पे क्लिक करेगा, अर्निंग होगी। बट अमेजोन एफिलिएट वेबसाइट में हमें ऐसा नहीं करना, हमें सिर्फ हाईली टारगेटेड ट्रैफिक चाहिए। हमें ऐसे बंदे चाहिए जो ब्लॉग पे आए और वहाँ से प्रोडक्ट परचेज करें, ऐसे बंदे नहीं चाहिए जो ब्लॉग पे आए और उसे ब्लॉग पोस्ट को पढ़ के वहां से चले जाए। सो, सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको टारगेटेड बंदे लेने हैं। उसके बाद जो सेकंड चीज है, go for long tail keyword with search volume below than one K, यानी वन थाउजेंड से कम वाले लॉन्ग टेल कीवर्ड पर आपको बेसिकली जाना है। ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, फॉर एग्जाम्पल हम मैं आपको एग्जाम्पल के साथ समझाता हूँ। आप एक बंदे हो, आपने गूगल पे सर्च करा बेस्ट लैपटॉप, ठीक है। अब long term long tail keyword लेने का फायदा क्या है, जितना लॉन्ग टेल आपका कीवर्ड होगा उसमें जो इंटेंट है, लोगों का इंटेंट, बाइंग इंटेंट, वो उतना ज़्यादा होगा। अगर एक शॉर्ट टेल कीवर्ड होगा तो वहां पर लैपटॉप खरीदने वाले बंदे भी होंगे। फॉर एग्जाम्पल एक कीवर्ड है हमारा, हम गूगल पे सर्च करते हैं बेस्ट लैपटॉप, ठीक है। हमने गूगल पर सर्च करा बेस्ट लैपटॉप। अब यहाँ पर बेस्ट लैपटॉप जो भी बंदा सर्च कर रहा है, अब बेस्ट लैपटॉप सर्च करने वाले बंदों में ऐसे बंदे भी होंगे जो सिर्फ लैपटॉप, बेस्ट लैपटॉप की इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं, कुछ ऐसे बंदे होंगे जो बेस्ट लैपटॉप खरीदना चाहते हैं, कुछ ऐसे बंदे होंगे जो सिर्फ लैपटॉप के बारे में पढ़ के या फिर ब्लॉग लिखना चाहते हैं। तो यहाँ पर बेस्ट लैपटॉप में हमें यहाँ पर सबसे मेन चीज़ कि यहाँ पर इंटेंट नहीं मिलेगा। सेकंड चीज़, यहाँ पर कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा हाई होगा। यहाँ पर देखो सर्च वॉल्यूम कितना ज़्यादा है और यहाँ पर इतने सारे रिजल्ट्स दे रखे हैं जिसकी वजह से कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। अगर मैं सेम कीवर्ड को बेस्ट लैपटॉप को यहाँ पर एचरेफ में मैं आपको सर्च करके दिखाऊं तो एचरेफ में हम देखते हैं क्या डिटेल है। यहाँ पर देखो कीवर्ड डिफिकल्टी 73 सुपर हार्ड, इतना यहाँ पर सर्च वॉल्यूम है। ग्लोबल सर्च वॉल्यूम देखो एक लाख सोलह हज़ार यहाँ पर ग्लोबल सर्च वॉल्यूम है। तो लॉन्ग टेल कीवर्ड में यही फायदा होगा, जितना कीवर्ड आपका लॉन्ग होता जाएगा उतना उसका सर्च वॉल्यूम कम होता जाएगा, उतना उसका कंपटीशन कम होता जाएगा, उतना लोग वहां पर परचेज करने वाले ज़्यादा बढ़ते जाएंगे। अब यहाँ पर हमने बेस्ट लैपटॉप सर्च करा, अब यहीं पर हम सर्च करते हैं बेस्ट लैपटॉप्स फॉर स्टूडेंट्स, ठीक है। अब हमने कीवर्ड थोड़ा बढ़ा दिया, यहाँ पे थोड़ा लॉन्ग कर दिया। अब यहाँ पर बेस्ट लैपटॉप फॉर स्टूडेंट, अब इस कीवर्ड को जो भी सर्च कर रहा होगा वो बंदा डेफिनेटली स्टूडेंट होगा, उसे अपने लिए लैपटॉप चाहिए होगा। तो यहाँ पर लोगों का इंटेंट बनने लग गया ना कि लोग ऐसे बंदे हैं, स्टूडेंट हैं जो लैपटॉप खरीद रहे हैं। और यहाँ पर अगर आप देखोगे, यहाँ पर देखो सर्च रिजल्ट यानी कि कंपटीशन भी कम हो गया, यहाँ पर आप देख सकते हो सर्च वॉल्यूम भी कम हो गया और बाइंग इंटेंट यहाँ पर बढ़ गया है। तो अगर इस कीवर्ड को मैं यहाँ पर एचरेफ में डालूं बेस्ट लैपटॉप फॉर स्टूडेंट, तो यहाँ पर आप देखोगे कीवर्ड डिफिकल्टी कम होती चली गई, सर्च वॉल्यूम भी कम हो गया, एक लाख सोलह हज़ार से तेईस हज़ार हो गया। और यहाँ पर इंटेंट हमें समझ में आने लग गया कि यहाँ पर स्टूडेंट आएंगे। अब यहाँ पर अगर हम इसे और लंबा कर दें best laptop for student under thirty thousand, ठीक है। अब हमने इसे और लॉन्ग कर दिया। अब यहाँ पर देखो कंपटीशन और भी ज़्यादा कम हो जाएगा, सर्च वॉल्यूम और भी ज़्यादा कम हो जाएगी और यहाँ पर हमारा इंटेंट और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगा कि स्टूडेंट है उसे बेस्ट लैपटॉप चाहिए, बेस्ट लैपटॉप चाहिए जो तीस हज़ार के अंदर आ जाए। तो अगर मैं एचरेफ में करके दिखाऊं तो देखो इसकी डिफिकल्टी 54 से और कम हो जाएगी मेरे हिसाब से। वन सेकेंड हम इसे अपडेट करते हैं। ये आप देख सकते हो best laptop for student under thirty thousand, keyword difficulty three हो गई ईजी, सर्च वॉल्यूम बीस हो गया। सर्च वॉल्यूम यहाँ पर काफ़ी कम हो गया, इतना हमें नहीं, बहुत ज़्यादा कम है। बट लेकिन यहाँ पर अगर मान के चलो बीस लोग में से अगर एक बंदा भी यहाँ से परचेज करता है तो आप अच्छा खासा कमीशन बना सकते हो। वहीं अगर बेस्ट लैपटॉप पे आप रैंक भी कर गए, वहाँ से आपको महीने में पाँच हज़ार का ट्रैफिक आ रहा है बट वहाँ पर कोई परचेज नहीं कर रहा, तो क्या फ़ायदा। इससे बढ़िया आप लॉन्ग टेल कीवर्ड जिस पे बाइंग इंटेंट है, जिस पे अच्छा खासा बाइंग इंटेंट है, वो बंदा आए, चाहे सर्च वॉल्यूम बीस हो, पचास हो, सौ हो, कोशिश करो कि आपका कम से कम 100 से 150 के बीच में की सर्च वॉल्यूम हो और उसका इंटेंट बहुत तगड़ा हो, बाइंग इंटेंट हो, तभी आपको वहाँ से कन्वर्जन आ पाएगी। अगर आपको नहीं पता कि कीवर्ड इंटेंट क्या होता है तो सबसे इंपॉर्टेंट वीडियो आपने सीरीज़ की मिस कर दी है। तो यूट्यूब पर सीधा जाना और यहाँ पर सर्च करना keyword intent blogging Q&A, और यहाँ पर आपको टॉप में ये वाली वीडियो मिल जाएगी। गाइज बहुत बहुत सबसे इंपॉर्टेंट वीडियो है इस सीरीज़ की, तो ये वीडियो ज़रूर से देख लेना अगर आपको कीवर्ड इंटेंट या बाइंग इंटेंट जो भी ये चीज़ें मैं आपको बोल रहा हूँ अगर आपको समझ में नहीं आ रही है तो। दूसरा आई थिंक पॉइंट आपको क्लियर हो गया। अब तीसरा यहाँ पर है focus on commercial and transactional intent keyword. ये अगर आपको नहीं पता कि कमर्शियल इंटेंट क्या होता है, ट्रांजैक्शनल इंटेंट कीवर्ड क्या होते हैं, तो इस थर्ड पॉइंट को समझने के लिए आपको ये वाली वीडियो ज़रूर से देखनी पड़ेगी। और ये वीडियो देख ली तो मैं आपको कह सकता हूँ कि आपने 90% आप सीख जाओगे कि कैसे आपको सक्सेसफुल Amazon Affiliate Blog बनाना है, ठीक है। उसके बाद ये तो हमारी हो गई। अब फॉर एग्जांपल हमने एक low competition keyword find out भी कर लिया, हमारा ये एक लो कंपटीशन कीवर्ड हमें दिखा रहा है एचरेफ में कि कीवर्ड डिफिकल्टी इसकी काफ़ी कम है, बट यहाँ पर आपको सिर्फ Keyword Research टूल के ऊपर डिपेंड नहीं रहना है। कभी आप सोचो कि भाई मुझे एचरेफ में दिख गया कि तीन कीवर्ड डिफिकल्टी है तो इस पर मैं काम करूँगा और रैंक हो जाऊँगा। हमेशा आपको मैनुअली भी चेक करना है। कई बार ऐसा होता है जो Keyword Research टूल होते हैं वो जो भी पेड टूल है वो एक्यूरेट डाटा देते हैं बट हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं देते, तो आपको अपने एंड से भी रिसर्च करनी पड़ेगी। अब फॉर एग्जांपल आपको किसी Keyword Research टूल में एक लो कंपटीशन कीवर्ड मिल गया, ठीक है, आपको लो कंपटीशन कीवर्ड मिल गया, अब आपको उसे मैनुअली गूगल पे सर्च करके भी देखना है। मुझे ये लो कंपटीशन कीवर्ड मिला, मैंने इसको कॉपी करा, मैंने इसको गूगल पे डाला, और यहाँ पर गूगल पे डालने के बाद आपको क्या चेकआउट करना है उसके नीचे ये पॉइंट्स। सबसे पहला पॉइंट आपको देखना है, जो भी आपने लो कंपटीशन कीवर्ड डाला क्या उसमें लो डीएपीए वाली वेबसाइट रैंक हो रही है या नहीं। उसके लिए आप मोज एक्सटेंशन यूज़ कर सकते हो। सो मैं मोज एक्सटेंशन को इनेबल कर देता हूँ और यहाँ पर हम देखते हैं कि ये जो कीवर्ड है best laptop for student under thirty thousand, क्या ये रियली में लो कंपटीशन वाला कीवर्ड है। अगर इस पर पंद्रह, बीस, पच्चीस वाली डीएपीए वाली वेबसाइट रैंक हो रही होंगी तो आप कह सकते हो कि लो कंपटीशन कीवर्ड है, यहाँ पर आप रैंक कर सकते हो। अगर आपको यहाँ पर टॉप टेन पेज, टॉप ट्वेंटी में सारी हाई अथॉरिटी वाली वेबसाइट रैंक कर रही है तो आपके लिए थोड़ा डिफिकल्ट हो सकता है। सो हम इसे स्क्रॉल डाउन करते हैं, यहाँ पर देखो 91, 51 हाई डीए है, उसके बाद डीए तेईस की वेबसाइट, तो यहाँ पर आपको एक सिग्नल मिल गया कि ये लो कंपटीशन कीवर्ड है, यहाँ पर आप काम कर सकते हो। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो डी ए बाईस की वेबसाइट भी रैंक हो रही है और यहाँ पर देखो डी ए पंद्रह की वेबसाइट भी रैंक हो रही है, तो आपको सिग्नल मिल रहा है कि हाँ भाई ये रियली में लो कंपटीशन कीवर्ड है, इस पर हम काम कर सकते हैं। उसके बाद देखो डी ए पंद्रह की वेबसाइट रैंक हो रही है और यहाँ पर सबसे पहली चीज़ आपने देख ली कि लो D A P A website rank हो रही है नहीं हो रही। अगर हो रही है तो आपका एक प्लस पॉइंट हो जाता है कि लो कंपटीशन कीवर्ड है। उसके बाद आपको देखना है अगर टॉप टेन में, टॉप ट्वेंटी में अगर आपको कोरा दिखता है, अगर आपको यूट्यूब की वीडियोस दिखती हैं, तो उसका मतलब है कि इस कीवर्ड पर इतना कंटेंट है ही नहीं, जिसकी वजह से यहाँ पर कोरा जो फॉरम है उसके क्वेश्चन आंसर दिखाए जा रहे हैं, यूट्यूब की वीडियोस दिखा रही हैं। अगर आपको टॉप टेन ट्वेंटी में यूट्यूब कोरा की या फिर कोई फॉरम वगैरह के लिंक मिलते हैं तो आप कह सकते हो कि एक और प्लस सिग्नल है आपके लिए, प्लस पॉजिटिव साइन है कि ये कंपटीशन, ये कीवर्ड लो कंपटीशन वाला है। सो यहाँ पर आप देख सकते हो, अगर हम देखें यहाँ पर कोरा की कोई पोस्ट है या नहीं, यहाँ पर देखो, यहाँ पर दूसरे या तीसरे पेज पर आपको दिख जाएगी कि कोरा की पोस्ट भी यहाँ पर, कोरा के क्वेश्चन आंसर एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन यहाँ पर कोरा के क्वेश्चंस रैंक हो रहे हैं। और उसके बाद अगर हम देखें तो यूट्यूब आप देख सकते हो, यूट्यूब की वीडियोस भी हैं, तो डेफिनेटली ये एक लो कंपटीशन कीवर्ड है, ठीक है। उसके बाद जो चौथा पॉइंट है, how many search result are found are there for that keyword. अब यहाँ पर सर्च रिजल्ट यानी कि ये कीवर्ड हमने सर्च करा और उसके बाद यहाँ पर देखो सर्च रिजल्ट कितना है, यहाँ पर सर्च रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा है, बट यहाँ पर बाकी प्लस पॉइंट है तो हम इस पर काम कर सकते हैं। अगर यहाँ पर आपको सर्च रिजल्ट भी एक लाख से कम दिखा रहा है तो आपको डेफिनेटली उस कीवर्ड पर काम करना चाहिए। और अगर हंड्रेड से कम दिखा रहा है और ऐसा कोई कीवर्ड मिल जाता है तो उस कीवर्ड को तो पकड़ लो, उस कीवर्ड को छोड़ो मत, उस कीवर्ड पर हंड्रेड परसेंट आपको काम करना है। अब कई बार क्या होता है कि कैशे की वजह से यहाँ पर सर्च रिजल्ट बहुत ज़्यादा दिखा देता है। यहाँ पर अगर मैं देखूँ कितना दिखाया गया है, यहाँ पर अगर आप देखोगे इस कीवर्ड के लिए दो करोड़ तीन लाख यहाँ पर रिजल्ट दिखाए गए हैं, बट एक्चुअली क्या इतने हैं, मैंने यहाँ पर हंड्रेड रिजल्ट तक कर रखा है। और अगर आप देखोगे तो नीचे लास्ट पेज दूसरे पेज पर ही है, यानी कि इस कीवर्ड के लिए मैक्सिमम आपको यहाँ पर देखो दूसरा एग्जैक्ट, अगर आप कई बार पहले पेज पे आपको कैशे की वजह से दिखाता है, अगर आप फिर से पहले पेज पर जाओगे तो मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर फर्स्ट पेज पर हम गए और यहाँ पर हमें दिखा रहा है कि दो करोड़ तीन लाख सर्च रिजल्ट हैं, बट एक्चुअली में हमें पता जब चलता है, हम लास्ट पेज पर जाएंगे और सेकंड पेज पर ओपन करेंगे तो यहाँ पर देखो एग्जैक्ट आपको दिख जाएगा कि इस कीवर्ड के लिए सिर्फ 130 वेबसाइट्स ने लिखा हुआ है। तो ये कीवर्ड आपके लिए लो कंपटीशन कीवर्ड है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे इस कीवर्ड पर हमारे सारे पॉइंट सारे पॉइंट मीट हो गए, तो आपको डेफिनेटली इस कीवर्ड के लिए काम करना है। सो ये एक तरीका है कि आप कैसे लो कंपटीशन फाइंड आउट करोगे, कैसे आप पता करोगे कि वो लो कंपटीशन है या नहीं। और जैसे कि मैंने वीडियो में बताया था पिछली वीडियो में कि कैसे आपको लो कंपटीशन वाले कीवर्ड फाइंड आउट करने हैं थ्री सिंपल स्टेप में। तो जो भी आपका कीवर्ड है उस कीवर्ड को गूगल में टाइप करो, गूगल में आपने टाइप करा, जो भी टॉप में वेबसाइट आ रही है उस वेबसाइट को लो और एचरेफ में या किसी भी Keyword Research टूल में आपको डालना है।
जैसे मैं यहाँ पर एचरेफ यूज़ कर रहा हूँ, आप ऊबर सजेस्ट अगर आप अफोर्ड नहीं कर सकते हो तो आप ऊबर सजेस्ट या फिर कीवर्ड सर्फर भी यूज़ कर सकते हो। बट मैं अगर आपको कहूँगा अगर आपको बेस्ट रिजल्ट चाहिए, बेस्ट एक्यूरेसी चाहिए तो keyword research टूल जैसे सेमरश या एचरेफ आपको यूज़ करना चाहिए। तो मैंने जो पहली वेबसाइट आई थी डिजिट डॉट इन, इसका लिंक कॉपी करा, साइट एक्सप्लोरर में गया, जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था, साइट एक्सप्लोरर में जाओ, उस वेबसाइट का जो भी वेबसाइट आपने पहले पेज पर आई है उसका लिंक डालो, उसके देखो ऑर्गेनिक कीवर्ड कितने हैं और उसमें से आपको low competition keyword find out करने हैं और ऐसे आप लो कंपटीशन निकाल सकते हो सिर्फ तीन स्टेप में। कि तीन स्टेप क्या है? कीवर्ड डालो, पहले लिंक को कॉपी करो, एचरेफ में डालो, ऑर्गेनिक कीवर्ड में जाओ और यहाँ से low competition keyword find out कर लो। सो गाइज आई होप आपको वीडियो समझ में आ गई होगी, आपको पता चल गया होगा कैसे low competition keyword find out करने हैं, कैसे उनका इंटेंट देखना है, क्या क्या चीज़ें देखनी है अगर आपको एक low competition keyword find out करना है। सो इस वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि फ्यूचर की जो सीरीज़ की वीडियो आएंगी वो आप मिस ना कर पाओ। और अगली वीडियो मैं आपके लिए बनाने वाला हूँ कि एक अमेजोन एफिलिएट वेबसाइट के लिए कितना खर्चा लगता है। अगर आपको वो वीडियो जल्दी से जल्दी चाहिए तो इस वीडियो पर 500 लाइक कर दो और कमेंट में मुझे कमेंट करके बताओ कि we want to know the amount, और उसके बाद मैं नेक्स्ट वीडियो लेके आऊँगा। सो मेक श्योर कमेंट जरूर करें, लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मैं मिलता हूँ आपको एक और नई एक्साइटिंग वीडियो में। तब तक के लिए good bye, take care, have fun.